जय हिंद प्यारे साथी, इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC GD constable 2022-23 की भर्ती के बारे में और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं एक एसएससी की मोस्ट इंपोर्टेंट चीज के बारे में जो कि आप सभी को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपके एक सर्टिफिकेट्स के बारे में कि जो आपके सर्टिफिकेट बने हुए होने चाहिए वो कौन सी डेट से पहले के आपके सर्टिफिकेट होने चाहिए और कौन सी डेट के बाद के नहीं होने चाहिए, यानी कि जो क्रूशियल डेट है उसका क्या मतलब है और उसका क्या इफेक्ट आप पे पड़ सकता है। तो पूरी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आप सभी को मिल जाएगी कि आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो वैलिड होंगे या नहीं होंगे, Accept होंगे या नहीं होंगे, कहीं आपको Reject तो नहीं कर दिया जाएगा, वो सारी चीजें इस वीडियो में कवर हो जाएंगी। तो आप वीडियो को एक बार लास्ट तक ध्यान से जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन मिल पाए। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली अपडेट के नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिलते रहें। अब चलते हैं अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे आपका नोटिफिकेशन, तो ये आपका SSC GD constable का नोटिफिकेशन है। तो देखिए Crucial Date होती क्या है। Crucial Date ज्यादातर आपको जो जितने नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलेंगे उसमें क्या रहता है, जो आपकी Crucial Date होती है वो आपकी लास्ट डेट ही आपकी Crucial Date होती है। सेम इसी तरीके से इसमें भी आपकी जो Crucial Date रखी गई है वो लास्ट डेट ही है। देखिए जैसे ही आप सर्च करेंगे, मैंने यहाँ पे Crucial Date सर्च किया हुआ है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि आपकी जो रहेगी receipt of online applications closing date. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपकी Crucial Date है, जो claiming SC, ST, OBC, EWS status will be the closing date for receipt of online application. यानी कि एक चीज आपको क्लियर हो जानी चाहिए कि आपकी जो डेट रहेगी, जो Crucial Date रहेगी वो आपकी लास्ट डेट होगी, यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने की जो आपकी लास्ट डेट है वही आपकी Crucial Date है। और ये आपकी कौन सी डेट है, वो है आपकी 30/11/2022। यानी कि देखिए एज पर नोटिफिकेशन होता क्या है कि Crucial Date आपको दी जाती है कि जो भी आपके फॉर्म में सर्टिफिकेट्स लगते हैं, चाहे आपके कास्ट सर्टिफिकेट हो या आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो या आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट हो, वो सभी सर्टिफिकेट आपके Crucial Date से पहले के बने हुए होने चाहिए। खास करके बच्चों को दिक्कत आती है एक तो डोमिसाइल में और दूसरा आती है आपकी कास्ट सर्टिफिकेट में, क्योंकि यहाँ पे डोमिसाइल चाहिए होता है और कास्ट सर्टिफिकेट भी चाहिए होता है। तो बच्चों को प्रॉब्लम रहती है कि अगर Crucial Date से पहले के बने हो या बाद के बने हो तो इसका क्या प्रोसीजर है। तो डायरेक्टली मैं आप सभी को पूरे पॉइंट जो है एक ही बार में क्लियर कर दूंगा। ये चीज आप ध्यान रखना, Crucial Date है आपकी 30/11/2022। अब इसके बाद यहाँ पे पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहला पॉइंट जो है वो है आपका कि यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है। कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में अगर मैं बात करूं तो देखिए कास्ट सर्टिफिकेट में सबसे ज्यादा जो पंगा होता है वो होता है ओबीसी कैंडिडेट के लिए। ओबीसी का क्यों होता है मैं आपको बता दूं कि ओबीसी कैटेगरी का लफड़ा क्या है कि कुछ कास्ट ऐसी हैं जो कि स्टेट में आती हैं ओबीसी में, और जब वो सेंट्रल में चली जाती हैं तो सेंट्रल में वो आती हैं जनरल में।
इसीलिए यहाँ पे जो ओबीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट, वो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ही बना होना चाहिए। तो सबसे मेन चीज आपको ओबीसी वाले जो कैंडिडेट हैं वो ध्यान दें कि अगर आपका ओबीसी कैटेगरी में आपकी रिजर्वेशन कैटेगरी है तो आपके पास जो सर्टिफिकेट होना चाहिए वो सेंट्रल का होना चाहिए। बाकी का अगर मैं बात करूं एससी और एसटी, तो चाहे आपका स्टेट का हो या आपका सेंट्रल का हो, दोनों का ही आपका चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि एससी कैटेगरी, जो एससी कैटेगरी स्टेट में एससी में आती है वो सेंट्रल में भी आपकी एससी में आती है। सेम इसी तरीके से एसटी का प्रोसीजर है। इसके अलावा ईडब्ल्यूएस का भी आप सभी का जो सर्टिफिकेट होना चाहिए वो भी आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का ही होना चाहिए, ये भी आप सभी को याद रखना है, क्योंकि इसमें भी कुछ ऐसा ही रहेगा। तो ये चीज यहाँ पे जब आपको क्लियर हो जाए कि ये सर्टिफिकेट आपके यहाँ से होने चाहिए, कौन सी गवर्नमेंट से होने चाहिए, ये आपका क्लियर हो गया। इसके बाद अभी आती है आपकी डोमिसाइल की बात कि डोमिसाइल आपका क्या होना चाहिए, कौन से डेट का होना चाहिए, कहां से बना होना चाहिए। तो देखिए डोमिसाइल जो होता है, डोमिसाइल यहाँ PRC, permanent permanent residential certificate, ये दो कहीं पे डोमिसाइल बनता है, कहीं पे पीआरसी बनता है। तो ये कहां से बनता है, ये आपका स्टेट गवर्नमेंट ही बनाती है। तो ये सेंट्रल के चक्कर में मत पड़ना, स्टेट गवर्नमेंट ही ये बताती है कि आप कौन से राज्य के निवासी हैं, तो ये आपका स्टेट गवर्नमेंट से बनेगा। तो ये जो दोनों सर्टिफिकेट हैं ये आपको ये क्लियर हो गया कि कौन सी गवर्नमेंट से बने होने चाहिए, सेंट्रल का कौन सा होना चाहिए, स्टेट का कौन सा होना चाहिए। अब जो मुद्दा आता है वो आता है आपका क्रूशियल डेट का, कि भैया जो क्रूशियल डेट है वो कौन सी होनी चाहिए। तो देखिए जैसा कि आप सभी को वहां पे पता चली गया कि यहाँ पे आपकी क्रूशियल डेट तो है आपकी तीस ग्यारह दो हजार बाईस। एज पर नोटिफिकेशन आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो होने चाहिए तीस ग्यारह दो हजार बाईस से पहले के बने हुए होने चाहिए, इसके एक दिन बाद के भी डॉक्यूमेंट नहीं बने होने चाहिए, ऐसा नोटिफिकेशन में बोला गया है। अब हम अगर ये माने कि इसके बाद के अगर किसी नोटिफिकेशन के बाद का अगर किसी बच्चे का बना है, यानी कि लास्ट डेट थी तीस ग्यारह दो हजार बाईस, अगर इसके बाद किसी बच्चे का बना है तो उसका Accept होगा या फिर Reject होगा। तो देखिए मैं आप सभी को बता दूं, मैं अपने एक्सपीरियंस से ये सारी चीजें आपके साथ शेयर कर रहा हूं। ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर आपने तीस ग्यारह दो हजार बाईस के बाद कोई सर्टिफिकेट बनवाया है तो उसे Reject कर दिया जाएगा। डिपार्टमेंट की जो मेन इंटेंशन रहती है वो ये रहती है कि कोई भी बच्चा फर्जी ना हो और उसके डॉक्यूमेंट सही तरीके से बने हुए हों। तो अगर आप ये मानो कि अगर आपने तीस ग्यारह के बाद यानी 2023 में अभी अगर कोई अपना सर्टिफिकेट बनाया है तो आप 99.9% आप ये मान के चलो कि वो Accept हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, वो कंसीडर कर लिया जाएगा और खास करके कंसीडर ही होता है। इन केस जैसा कि आप सभी को पता है कि थोड़ा चांस हर चीज का रहता ही है कि भाई अगर कोई प्रॉब्लम हो जाए, कोई एक्सेप्शन हो या आपकी तरफ से कोई उसमें प्रॉब्लम हुई हो, उस केस में ही Reject होगा, बाकी का आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, बस स्टेट गवर्नमेंट का स्टेट गवर्नमेंट से हो, सेंट्रल गवर्नमेंट का सेंट्रल गवर्नमेंट से हो, बाकी का क्रूशियल डेट के लिए ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, सभी बच्चों का कंसीडर हो जाएगा। अगर आपके सर्टिफिकेट में देखिए कोई नाम में गलती है, किसी में कोई गलती है, तो आप नया सर्टिफिकेट भी बनवा लें और पुराना वाला जो है आप उसे भी लेके जाएं, तो डेफिनेटली वहां पे कंसीडर कर लिया जाएगा। क्योंकि जो जेन्युइन प्रॉब्लम होती है, जेन्युइन प्रॉब्लम हर किसी को समझ में आती है, तो वहां पे बैठे हुए व्यक्ति भी इंसान ही हैं, तो उन्हें भी समझ में आएगा कि बच्चे के साथ जेन्युइन प्रॉब्लम है और इस तरह की प्रॉब्लम होती रहती है, तो आपको कंसीडर कर लिया जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि मैंने खुद अपनी आंखों के सामने बच्चों के जो ये इस तरीके के सर्टिफिकेट होते हैं वो Accept होते हुए देखे हैं और वहां पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। तो that's why आपको अपने दिमाग से ये पॉइंट निकाल देना है कि इस तरीके का कोई पॉइंट हो सकता है या आपको Reject किया जा सकता है। आपका मेन काम है रनिंग करना, फिजिकल को क्वालिफाई करना, मेडिकल के लिए स्वस्थ रहना, बाकी की जो चीजें हैं वो एकदम परफेक्ट हो जाएंगी। अगर आपके किसी सर्टिफिकेट में फादर्स नेम, मदर्स नेम या आपके नाम में कोई गलती है तो उसे सुधार करवा लें। और सभी डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बता दूं कि जो भी आपके टेंथ के सर्टिफिकेट हैं उसी से सभी डिटेल मैच होनी चाहिए, चाहे आपका आधार कार्ड हो, चाहे कास्ट सर्टिफिकेट हो या आपका डोमिसाइल हो, जो भी सर्टिफिकेट रहेंगे वो एज पर टेंथ के डॉक्यूमेंट्स के अकॉर्डिंग होने चाहिए, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस बात को आप नोट करके रख लें। बाकी का अगर कोई भी गुंजाइश होती है तो वो कोशिश करते हैं कि बच्चे की अगर सही प्रॉब्लम है तो उसे Accept कर दिया जाए और उसे Reject ना किया जाए। तो इसलिए मैं आप सभी को बता रहा हूं कि जो क्रूशियल डेट वाला पंगा है अपने दिमाग से आप निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाद में भी बना है तो भी कंसीडर हो जाएगा और अभी भी अगर आपका नहीं बना है तो भी अगर आप बनवा लेंगे तो भी कंसीडर हो जाएगा, बशर्ते आपका डॉक्यूमेंट सही होना चाहिए और रियल ओरिजिनल होना चाहिए। तो जो भी पॉइंट है वो एकदम से क्रूशियल डेट को लेके एकदम से क्लियर हो जाना चाहिए, कोई बहुत बड़ा बवाल नहीं है। क्रूशियल डेट सिर्फ और सिर्फ नोटिफिकेशन में इसलिए दी जाते हैं ताकि बच्चे टाइम से अपने सभी डॉक्यूमेंट्स तैयार रखें और ऐसे टाइम पे बिल्कुल एंड टाइम पर अगर कोई बच्चा बनवाए तो उसे कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े और उसे भर्ती से बाहर ना होना पड़े। तो ये आपकी सुविधा के लिए है, ना कि आपकी असुविधा के लिए। तो सारी चीजें एकदम से क्लियर हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि फ्यूचर में भी आपको इस तरीके से हर एक अपडेट मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।